जय भीम आप सभी का, मैं रजत मौर्य आप सभी का स्वागत करता हूं bahujan sahitya के इस विशेष कार्यक्रम में, जहां पर कि हम बाबा साहब द्वारा किए गए कामों को समझते हैं। उन्होंने कहाँ ट्रेवल किया, कहाँ जाके भाषण दिया, किस व्यक्ति से मिले, किसको पत्र लिखा, किसका पत्र स्वीकार किया, ये सारी चीज़ें हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि एक पर्टिकुलर डेट में उन्होंने क्या काम किया था। ये वीडियो आप लोग को कैसे लग रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने वीडियोस भी जाकर देखिए, और अगर आप लोग सक्षम हैं तो bahujan sahitya की आर्थिक मदद कीजिए, बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे eleventh May की, ग्यारह मई की, कि ग्यारह मई को बाबा साहब ने क्या क्या काम किया था। शुरू करते हैं। eleventh May nineteen thirty eight, ग्यारह मई उन्नीस सौ अड़तीस को डॉक्टर ambedkar ने नागपुर में सुबह आठ बजे से दस बजे तक छात्रों को संबोधित किया। बाद में साढ़े चार बजे वह कोर्ट के काम से अदालत गए। शाम को छह बजे वह एक सार्वजनिक कार्यक्रम में हिस्सा लेते हैं जहां की हरदास एलन और बाबा साहब को सम्मानित किया जाना था, और उसके बाद वे साढ़े बारह बजे तक कार्यकर्ताओं से बातचीत करते हैं। eleventh May nineteen forty one को, ग्यारह मई उन्नीस सौ इकतालीस को जनता के एक अंक में बाबा साहब लिखते हैं, अच्छा महात्मा चला गया, आदमी रह गया। इस लेख में डॉक्टर babasaheb ambedkar ने दो अलग अलग उदाहरण देकर जो गांधी हैं उनका जो विरोधाभासी जो रुख है अहिंसा को लेकर, उसको बेनकाब किया और उसकी आलोचना की। बाबा साहब आगे लिखते हैं कि जिस दिन गांधी को महात्मा की उपाधि दी गई थी वह सबसे दुर्भाग्यपूर्ण दिन था, और जिस व्यक्ति ने ऐसा सोचा था उसे शायद कल्प पुरुष, शैतान, शगुन कहा गया था। बाबा साहब ने वहां पर एक इक्यावन रुपए का पर्स भी दान किया। डोंडे साहब की अध्यक्षता में R M Bhatt high school, Parel, Mumbai. इस अवसर पर उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि स्टील और सीमेंट की कीमतों की वृद्धि के कारण रुपए का जो अनुमान था वो ढाई लाख रुपए से अब उसमें एक लाख रुपए और बढ़ा दिया गया है, चार लाख रुपए, और उसे जुटाने के लिए अन्य साधन खोजने होंगे। वह श्रमिकों को सलाह देते हैं कि वे त्योहार के दिन भी भवन निर्माण निधि के संग्रह के लिए कूपन के साथ घरों में जाएं, क्योंकि यह काम अधिक महत्वपूर्ण है। वह जनता के कठिन समय का भी मूल्यांकन करते हैं और कहते हैं समाचार पत्र किसी भी आंदोलन की आत्मा होती है। ग्यारह मई उन्नीस सौ बयालीस, eleventh May nineteen forty two, युद्ध मंत्रिमंडल भारत पर समिति की बैठक ब्रिटिश प्रधानमंत्री श्री एटली के कक्ष अध्यक्ष में हुई।
अन्य जो लोग वहां पर उपस्थित थे, Sir Stafford Cripps, Viscount Simon, Sir John Anderson, Mister Amery, Sir James Grey और सर एडवर्ड ब्रिज जो कि सचिव थे। समिति ने उनके सामने भारत के राज्य सचिव द्वारा ज्ञापन दिया था, जिसमें वायसराय के गवर्नर जनरलों की कार्यकारी परिषद के प्रस्तावित पुनर्निर्माण के बारे में वायसराय के एक तार को शामिल किया गया था। समिति ने डॉक्टर बी आर ambedkar की प्रस्तावित नियुक्ति को मंजूरी दी थी। मतलब इस बैठक में डॉक्टर ambedkar के नाम को मंजूरी दे दी गई थी। अगर आप मेरे पिछले वीडियोस देख रहे हैं तो आपको पूरी क्रोनोलॉजी समझ में आ रही होगी। ग्यारह मई उन्नीस सौ चवालीस, eleventh May nineteen forty four, war cabinet paper Bharat में राजनीतिक स्थिति पर भारत के राज्य सचिव के ज्ञापन में कहा गया है कि डॉक्टर ambedkar का दलित वर्गों के एक निश्चित अनुयायी हैं, लेकिन यह प्रभावशाली नहीं है। ग्यारह मई उन्नीस सौ पचास, eleventh May nineteen fifty को अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ के महासचिव पी एन राज भोज ने प्रेस के लिए एक बयान जारी किया कि डॉक्टर ambedkar ने वकालत की है कि पूरे हिंदू समुदाय को बौद्ध धर्म ग्रहण करना चाहिए। ग्यारह मई उन्नीस सौ बावन, eleventh May nineteen fifty two, Hyderabad Andhra Pradesh में एक कार्यक्रम में डॉक्टर ambedkar ने केंद्र सरकार द्वारा खाद्यान्न के लिए आर्थिक सहायता बंद करने पर टिप्पणी की। वह मानते हैं कि राज्य सरकार को सहायता बंद करना गलत है और यह बताते हैं कि विदेशी देश भी यह सहायता देते हैं। eleventh May nineteen fifty four, ग्यारह मई उन्नीस सौ चौवन, doctor Flexi Wally Tokyo Japan ने डॉक्टर ambedkar को एक पत्र लिखा जिसमें उन्होंने जापान में बौद्ध धर्म के संदर्भ में भारतीय विचारों की उत्पत्ति पर गोलमेज सम्मेलन की एक श्रृंखला आयोजित करने के सर्वसम्मत निर्णय के बारे में बताया। डॉक्टर डॉक्टर वली एक बार फिर आठ एकड़ जमीन के बारे में पूछती हैं और क्या बौद्ध विहार के लिए दान देने वाली अमेरिकी महिला अपने पैसे का उपयोग सांस्कृतिक इतिहास, दर्शन शास्त्र में तुलनात्मक अध्ययन संस्था की योजना के लिए कर सकती हैं, ऐसा उन्होंने पूछा डॉक्टर ambedkar से कि जो वो जो महिला है, वो उस महिला का भी यहाँ पर नाम नहीं दिया गया इसलिए मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन एक महिला है जो कि कुछ डोनेशन देती होंगी, है ना, तो वो जो डॉक्टर वली हैं वो ये कह रही हैं कि क्या वो जो पैसा है हम यहाँ पर डाइवर्ट कर सकते हैं उनसे इजाज़त लेकर। ये संदर्भ है। आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कुछ ना कुछ सीखने को समझने को जरूर मिला होगा। आप लोगों ने वीडियो को आखिरी तक देखा उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। वीडियो को शेयर और कर दीजिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप लोगों को bahujan sahitya का काम पसंद आता है, अगर आप लोग चाहते हैं कि bahujan sahitya लगातार इसी तरीके से अपना काम करता रहे, तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि bahujan sahitya की आर्थिक मदद करें, फाइनेंशियल हेल्प करें। उसके लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसके माध्यम से आप bahujan sahitya के सदस्य बन सकते हैं या फिर एक बार भी भुगतान कर सकते हैं। मैं रजत मौर्य मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, फिर किसी किताब के साथ, फिर किसी ऑथर के साथ, फिर किसी किताब पर चर्चा के साथ, फिर किसी बुक रिव्यू के साथ। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें, पढ़ने की आदत को विकसित करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय जोहार।